तो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आप जलन जैसे अलजी के लक्षनों से राहत देता है, यह नाक में जमाव या जकडन से भी राहत देता है, वेंट्रील डी सिर्फ भोजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधी में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है, आपको दी जाने वाली खुराक इसी प्रतिक्रिया करते हैं, जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है, तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए, यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं, तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है, अपनी स्वास्थ सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं, या प्रभावित हो सकती हैं, सबसे आम दुश प्रभाव मतली, उल्टी, भूख ना लगना और सिरदर्ध हैं, इन में से अधिकांश अस लेते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं, तब तक गाड़ी न चलाएं, या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो, इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती हैं, कभी आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं, या स्तनपान करा रही हैं, यदि आपको किड्नी या लीव की कोई बीमारी है, तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उप्युक खुरा क्लिक सके, विडिय अपकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद